Hello everybody, I am CSI Chicago and in this video we are going to discuss questions from two topics of logical reasoning. One is calendar, another is clock. और मैंने इसको अपने regular class में इतना detail में पढ़ाया है कि I hope आप लोग को इसके questions आप बन रहोंगे. तो चलिए फट से हमारे clocks और calendars के अलग-अलग तरह के questions discuss कर लेते हैं. जिससे कि पाँच मिनट में अगले पाँच मिनट में आपका calendar clocks बहुत अच्छी तरह के से revise हो जाएगा. तो calendar का पहला question आपके screen के अपर ये रहा. Which year in the future will have same calendar as 2009? 2009 के जैसा same calendar और कौन से year का होगा? तो आपको पता है एक बात कि 2 year का calendar same तभी होता है जब उन 2 years के बीच में odd days 0 होता है. तो सबसे पहले आपको find out करना पड़ेगा कि 2009 और कौन से year के बीच में odd days 0 है. तो उसके रहे हम लोग ऐसा कुछ timeline मैंना लेंगे और ऐसा लिख लेंगे. अब हम लोगों पता चलेगा 2009 क्योंकि वो ordinary year है तो उसमें odd days कितना होगा? 1. 2010 में 1. 11 में 1. 2012 is a leap year. एक दिन extra होता है तो इसलिए 2012 में odd days हो जाएगा 2. 2013 में 1. 14 में 1. 15 में 1. बड़ अगर आप देखेंगे कि 2009 और 2015 के बीच में कितने odd days है? 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 7 odd days है और आपको पता है कि 7 odd days मिलकर के पूरा complete हफता बना लेंगे तो ultimately बचेगा कितना 0 odd days? तो इससे हमें पता चलता है कि 2009 और 2015 के बीच में देरा 0 odd days इसलिए 2009 और 2015 का कैलेंडर सेम होगा. तो इसका correct answer हो जाएगा 2015. I hope everybody is crystal clear. clear. और ये MCQ's series आप वही लोग देखें, वही बच्चे देखें जो अलएडी regular class कर चुके हैं, right? बिकिस ये बहुत ही एकदम short और fast और एकदम concise to the point video है, right? जो बच्चे January attempt वाले हैं या बाद की attempt वाले हैं वो प्लीज पहले regular class attempt करें उसके बाद येवाल MCQ series देखें. तो 1st January 2010 को कौन सा डे होगा? इसको आप odd days से निकालेंगे, तो odd days कैसे calculate करेंगे? 2006 पूरा लेना है, तो 2006 में कितना odd days होगा? 2007 में 1, 2008 में 2 क्यों? क्योंकि ये leap year है, leap year में 2 odd days होते हैं, ordinary year में 1, 2009 में 1 odd days, और 2010 पूरा नहीं लेना है, हमें से 1st January का निकालना है, तो 1st January को एक दिन लेना पड़ेगा, तो इसलिए हमें 2010 का भी एक दिन लेना पड़े, एक odd day. तो total odd day कितने होगा है, madam? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 odd days होगा है, तो 6 odd days उंगलिया में गिन लो, हमारा base day कौन सा था? मैम, questions में हमारा base day था Sunday. तो again हमारा odd day 1 कहां से चालू हो जाएगा? अगर हमारा base day Sunday है, तो हमारा odd day 1 again Sunday से चालू हो जाएगा. तो odd day 1, 2, 3, 4, 5, 6. उंगलियों में गिनना, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So your correct answer is Friday, option number C. Friday is your correct answer. I hope everybody is still clear. चलिया आगे बढ़ते next question के तरफ, question number 3 आपके screen के पर ये रहा. If today is Monday, after 66 days it will be. अगर आज Monday है, तो 66 day के बाद वाले दिन कौन सा दिन होगा? इसमें बहुत सारे बच्चे ये mistake करते हैं कि सिर्फ 66 days का odd days निकालते हैं. आपको ये चीज़ एक्जाम में ध्यान रखने हैं कि आपको 66 days का नहीं, 67 days का odd day निकालना है. क्यों? क्योंकि after 66 days बोला 63, तो ultimately odd days कितना निकल के आया? चार. चार odd days आया, तो अब उंगलियों में किलो हमारा base day कौन सा था? हमारा base day था Monday. तो odd day बाना कि इन Monday से चाल हो जाएगा, तो odd day 1, 2, 3, 4. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. So your correct answer is option number C, Thursday. I hope everybody is crystal clear. चलिए आगे बढ़ते हैं next question की तरफ. Question number 4 आपके screen के पर ये रहा. अच्छा, अब जो next, next two questions है, वो है हमारे clocks वाले topic से. ठीक है, तो calendar के questions हमारे होगा, अब हम clocks के कुछ questions देखेंगे और clocks का question आपके screen के पर ये रहा. Clock started at 7 a.m. To how many degrees does the hour hand rotate when the clock shows 1 p.m. साथ बजे एक घड़ी चालो हुई थी, सुबह के साथ बजे और वो दो पहर के एक बजे, अब हम उसको stop कर रहे हैं. तो आप बताईए, साथ बजे से लेके एक बजे तक hour hand कितना डिगरी रोटेट किया. तो आपको सबसे पहले देखना पड़ेगा कि साथ बजे से लेके एक बजे तक कितना hours हुआ. साथ से आठ एक घंटा, आठ से नौ दो, नौ से दस तीन, दस से ग्यारा, चार, ग्यारा से बारा, पांच, और बारा से एक छे. टोटल छे घंटे हुए, ठीक है मैडम. और इंटो 30 is equals to 180. तो 6 घंटे में आवर हैं कितना डिगरी रोटेट करेगा? 180 डिगरी रोटेट करेगा. I hope everybody is crystal clear. चलिए next question देखते हैं. Question number 5 आपके screen के पर यह रहा. What is the angle between minute hand and our hand when the time zone is 5.30? साड़े पांच बजे रहे हैं. इस time, साड़े पांच बजे, आवर हैं और minute hand के बीच में angle किया होगा. इसमें अपना extra दिमाक ना लगा है. जो formula दिया हुआ, इस formula से solve करें. What is the formula angle निकालने के लिए? There is one formula. 11 by 2 minute minus 30 into hour. तो साड़े पांच बजे रहे हैं. तो साड़े पांच, 5 बजे के 30 minute. तो hour कितना है 5, minute कितना है 30. तो इसको formula में apply कर दोगे 11 by 2 into 30 minus 30 into 5. तो correct answer is 15 degree. I hope everybody is crystal clear. तो इसी के साथ हमारे day 17 के सारे MCQs होते हैं. जिससे हमारा clocks और calendar वाले topic complete होते हैं. तो next video में हम लोग बाकी सारे topics cover करेंगे logical reasoning के. I hope आप लोंका समझ में आ रहा है. और अगर ये वीडियो अच्छी लग रहे हैं तो अपने सारे CACT friends के साथ शेयर कर दो, like क कर दो and do subscribe to my channel. अगर इसके बाद भी किसी कोई doubt है, please do let me know over any social media. I will surely try to clear your doubts. With this, this is Ishika Agrawal signing off. Take care. Bye-bye.